Friends, welcome back to my YouTube channel. तो स्पेशली आज मैं आपके लिए डेमो लेके आया हूँ godrej ac का। मैं आज आपको डेमो दे रहा हूँ godrej ac का, क्योंकि स्पेशली डिमांडेबल है कि godrej ac का भी रिव्यू दीजिए। तो आज मैं जो आपको डेमो दे रहा हूँ गोदरेज का 1.5 ton 3 star inverter का डेमो दे रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो पहली बार अगर वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर्स एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल रहने वाली है। अगर आप मार्केट में गोदरेज का एसी परचेज़ करने जा रहे हैं तो आपको इस मॉडल के बारे में पहले से जानकारी रहेगी, या फिर कोई भी गोदरेज का डेढ़ टन का एसी ले रहे हैं तो उसमें क्या-क्या फीचर आते हैं और क्या बेसिक फीचर आते हैं वो मैं आपको इसमें डिटेल में बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं डेमो। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे डेमो मॉडल ले, मॉडल को लेके। जो इसका मॉडल है E I one eight T I N V three R बत्तीस डैश जी डब्ल्यू ए इसका मॉडल है। मॉडल थोड़ी सी लंबा हो गया तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो अब बात करेंगे इसके कूलिंग कैपेसिटी की। तो इसमें कंपनी कूलिंग कैपेसिटी कितनी दे रही है? कंपनी इसमें कूलिंग कैपेसिटी दे रही है 5000 वॉट के करीब इसकी कूलिंग कैपेसिटी है। और अगर आई एस ई आर की बात करेंगे तो Indian season energy efficiency ratio जो कि इसका 3.90 I S E R rating का है। अगर फ्रेंड्स मैं बात करूं इसके यूनिट पर ईयर की कि एक साल की कितनी यूनिट ले रहा है, तो 980.37 यूनिट पर ईयर ये ले रहा है। यानी अगर इस एसी को आप लगातार एक घंटा चलाते हो तो 0.8 यूनिट के करीब और 0.75 के करीब ये यूनिट लेगा आपकी, प्रॉपरली 1 यूनिट भी नहीं लेगा, क्योंकि ये आपका इन्वर्टर बेस एसी है, वेरिएबल पे चलता है। इसका जो कंप्रेसर है वो रोटरी कंप्रेसर होता है, वेरिएबल पे चलता है। वाइब्रेशन इसकी काफ़ी हद तक कम होती है। बात करेंगे इसके नॉइज़ लेवल की, तो कंपनी इसमें नॉइज़ लेवल जो देती है 40 डीबी का नॉइज़ लेवल देती है। एयर फ्लो की बात करेंगे तो एयर फ्लो जो है इसका 675 सी एफ एम के बराबर इसका एयर फ्लो है। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं इसके कंप्रेसर की। जो कंप्रेसर इसमें देती है तो वो कितने हाई एम्बिएंट टेम्परेचर तक वर्क कर सकता है और कितने एम्बिएंट टेम्परेचर तक ये बाहर के टेम्परेचर से टेस्टेड है। यानी इसका जो कंप्रेसर है वो 52 डिग्री तक टेस्टेड है। यानी अगर टेम्परेचर बाहर का 52 डिग्री भी हो तभी भी ये एसी ट्रिप नहीं करेगा, क्योंकि ये 52 डिग्री तक टेस्टेड है। अब बात करते हैं इसके स्पेशल फीचर्स की। सबसे पहला फीचर आता है इसका 5 इन 1 कन्वर्टेबल मोड, यानी आप इसको डिफरेंट डिफरेंट मोड्स पे यूज़ कर सकते हो। डिफरेंट डिफरेंट मोड्स का मतलब हो गया है कि इसको आप 40% पे यूज़ कर सकते हो मोड्स पे, 60% मोड्स पे यूज़ कर सकते हो, 80% पे, 100% पे एंड 110% पे। Because अगर आपके घर में मेंबर्स कम है तो आप इसको सबसे निचले मोड पे यूज़ कीजिए 40 पे, मेंबर्स मीडियम है तो 20 मीडियम मोड पे यूज़ कीजिए, मेंबर्स ज़्यादा है या घर में पार्टी वगैरह ज़्यादा हो रही है या फिर मेहमान आ रखे कोई, तो उस कंडीशन में इसको 110% पे भी आप यूज़ करवा सकते हो।
अब इनका बेनिफिट क्या है? बेनिफिट ये है कि ये फुल मोड्स पे यानी हाईएस्ट मोड पे चलने पे कंफर्ट कूलिंग देगा, फास्टर कूलिंग देगा। अगर ये मिनिमम मोड पे आप चलाते हो तो उसका बेनिफिट क्या है? उसका बेनिफिट है बिजली की सेविंग, यानी काफ़ी हद तक ये बिजली की सेविंग करेगा और आपको कंफर्ट कूलिंग प्रदान करता रहेगा। ठीक है, ये होता है convertible five in one mode का फ़ायदा। I sense technology, I sense एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि सेंस करती है, टेक्नोलॉजी है कि ये क्या करती है, ये रूम के टेम्परेचर को सेंस करती है और उसके हिसाब से कूलिंग प्रोवाइड करती है रूम के अंदर। यानी अगर रूम में कोई भी मेंबर्स हो उस तक वो कूलिंग प्रॉपर तरीके से पहुंचाती है, यानी सेंस करती है कि मेंबर्स कितने हैं और एब्सेंट है या प्रेजेंट है, तो उस हिसाब से ये रूम के टेम्परेचर के हिसाब से ही अपनी कूलिंग को प्रोवाइड करता है रूम में। तो अब बात करेंगे एंटी डस्ट फिल्टर की। एंटी डस्ट फिल्टर एक ऐसा फिल्टर इनका लगा हुआ है जिसमें आपके पॉलीटेंस हो गए, पॉलिन्स हो गए, हेयर पेट्स, बाल वगैरह हो गए, पेट्स के हो गए, डस्ट के लिए डस्ट हो गई, या फिर P M two point five level की कण हो गई, इनको ये क्या करता है, ऑब्जॉर्व करता है और उसको डीएक्टिवेट करता है, एक टाइप से रोकता है। ठीक है, अब बात करेंगे इसके ब्लू फिंच एंटी कोरोजन की। Blue finch anti corrosion coating एक ऐसी कोटिंग इन्होंने दे रखी है जो कि काफ़ी हद तक आपके कॉपर के जो एसी होते हैं, जो इसका इवेपोरेटर कॉइल होती है या फिर आपकी कंडेंसर कॉइल जो कि आउटडोर की होती है, उस पर रस्ट वगैरह या फिर कोटिंग जो सल्फ़र वगैरह लग जाता है उससे, सल्फ़र गैसेस वगैरह से हरा हरा कलर का वो ना आए उस पर, तो इस वजह से उन्होंने क्या कर रखा है, कॉपर में एंड आपकी आउटडोर कॉपर में या फिर इंडोर कॉपर में स्पेशली कोटिंग दे रखी है जो कि लाइफ उनकी बढ़ा देता है काफ़ी हद तक। अब इसमें फीचर आता है इनका anti freeze thermostat. Anti freeze thermostat का मैं अगर बताता हूँ आपको, तो एंटी फ्रीज थर्मोस्टेट क्या है कि जहाँ पे इनका कंडेंसर्स होता है, जहाँ पे इनकी राउंडिंग होती है, वहाँ पे क्या करता है ये, वहाँ पे उस थर्मोस्टेट को या फिर उस कॉइल को, कॉपर की कॉइल टाइप की होती है, उसको ये सेफ रखता है एक टाइप से, जिसकी वजह से क्या होता है गैस लीकेज की प्रॉब्लम नहीं आती है। तो इसको बोलते हैं एंटी फ्रीज थर्मोस्टेट। ठीक है, अब बात करेंगे anti microbial filter, sorry anti microbial self clean technology की। ये क्या करता है, ये जो इंडोर होता है इसको प्रॉपर तरीके से क्लीन करता है। क्यों करता है? क्योंकि जब भी एसी के अंदर डस्ट जम जाती है या फिर उसमें क्लीनिंग या फिर एयर की थ्रो की प्रॉब्लम आ जाती है या फिर एयर नहीं मिल पाती है प्रॉपर तरीके से, तो उस कंडीशन में क्या होता है, उस कंडीशन में ये जो एसी है ये प्रॉपर तरीके से उसको फ्रीज करता है कंडेंसर को, और वहाँ पे वाटर के थ्रू एक एक टाइप से आइस के थ्रू उसको मेल्ट करता है और जितनी भी डस्ट होती है वो प्रॉपर तरीके से ड्रेन आउट के थ्रू साइड में निकल जाती है और फिर उसको वो ड्राई करता है। तो इसी को बोलते हैं एंटी माइक्रोबाइल सेल्फ क्लीनिंग।
टेक्नोलॉजी। तो ये एक टाइप से इंडोर जो होती है वाटर कॉइल उसको प्रॉपर तरीके से क्लीनिंग का काम करता है, एक टाइप से उसको नया बनाने का काम करता है। साइलेंट ऑपरेशन है। साइलेंट ऑपरेशन इसलिए क्योंकि इसका नॉइज लेवल काफ़ी कम है, बिकॉज क्योंकि ये BLDC मोटर बनाता है। इसके अंदर जो मोटर होती है BLDC मोटर होती है और BLDC मोटर जो होती है लॉन्ग लास्टिंग बताई जाती है और वाइब्रेशन के मामले में बहुत ही कम मानी जाती है, यानी इसकी नॉइज़ लेवल काफ़ी कम होती है। साथ ही साथ इसके जो कंप्रेसर होता है, कंप्रेसर में स्पेशली एक एकॉस्टिक जैकेट लगाया जाता है जो कि स्पेशली जब कंप्रेसर यूज़ होता है तो उसको वाइब्रेशन या फिर आपस में टकराव के लिए रोकता है। तो इसको बोलते हैं एकॉस्टिक जैकेट, जो कि कंप्रेसर में ही लगाया जाता है, जिसकी वजह से वाइब्रेशन वगैरह और नॉइज़ लेवल वगैरह कम होती है। 100% कॉपर कंपनी इसमें देती है। कॉपर जो होता है ड्यूरेबल होता है, लॉन्ग लास्टिंग होता है और काफ़ी हद तक बेटर भी होता है क्योंकि वो ओल्ड टेक्नोलॉजी है और रिपेयरेबल भी ज़्यादा जल्दी हो जाता है। अब बात करेंगे इसके गैस की, तो कंपनी इसमें आपको आर बत्तीस गैस दे रही है। आर बत्तीस गैस क्या होती है, जो कि इको फ्रेंडली गैस होती है, जो ओजोन लेयर को काफ़ी हद तक सेफ रखती है। तो इसको बोलते हैं हम आर बत्तीस गैस, जो कि काफ़ी हद तक हर ब्रांड में अवेलेबल है। अब हम बात करेंगे इसके लास्टली वारंटी को लेके। कंपनी इसमें 1 ईयर की टोटल, 5 ईयर की पीसीबी की वारंटी एंड 10 ईयर की इसमें कंप्रेसर की वारंटी देती है। बिकॉज इसलिए क्योंकि इसका जो कंप्रेसर है वो वेरिएबल स्पीड का कंप्रेसर है और इन्वर्टर मॉडल कंप्रेसर है। सो फ्रेंड्स, आज मैंने आपको गोदरेज के 1.5 टन के 3 स्टार के बारे में बताया है, जो जो मेनली छोटे छोटे फीचर्स थे। अगर इनका कुछ डिटेल में आपको पता करना है कि ये क्या होता है तो आप बिना उसके आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको इसमें ना समझ आया तो मैं आपको डिटेल में कमेंट बॉक्स में भी बता दूंगा। तो फ्रेंड्स, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.